हेलो एवरीवन, कैसे हो दोस्तों आप सभी लोग? मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। जैसे दोस्तों आप सभी लोगों को पता है कि हम यहाँ पर या फिर मेरे द्वारा शॉर्ट वीडियो का सेशन लाया जाता है और जो कि आप सभी लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। उत्तराखंड के स्टूडेंट हों या फिर आपके भारतवर्ष के कोई भी स्टूडेंट हों या फिर कोई भी कोई भी लोग हों, उन सभी लोगों के लिए कुछ जानकारी, बहुत रोचक जानकारी मैं लेके आता हूँ। तो उसी कड़ी में एक और अध्याय मैं यहाँ पे जोड़ने वाला हूँ दोस्तों, वो है आज का। जैसे कि पीछे आपको स्क्रीन पर एक टेंपल कहें, मंदिर कहें या फिर हम लोग गुरुद्वारा कह सकते हैं। इस गुरुद्वारे का नाम है दोस्तों आपका झंडा साहिब। झंडा साहिब काफ़ी सारे लोगों ने इनके बारे में सुना होगा। देखिए आपको दिख, दिख भी रहा होगा, यहाँ पर एक झंडा, बहुत लंबा झंडा जो है यहाँ पर क्या किया गया है, आपका लगाया गया है। तो दोस्तों ये झंडा मेला शुरुआत कब होती है, किन किन से आपका ये जुड़ा हुआ है, उन उसकी बस छोटी सी कहानी मैं आप लोगों के पास में लेके आ रहा हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग जरूर इस वीडियो को पूरा देखिएगा, कुछ जानकारी आपको डेफिनेटली मिलने वाली है। सिख धर्म से जुड़ी हुई कहानियां हैं, तो देखते हैं क्या हुआ। देखिए ऐसा कहा जाता है कि एक हमारे पास में गुरु हुआ करते थे जिनका नाम था गुरु राम राय। आपने गुरु राम राय एजुकेशन मिशन भी आपने जरूर सुना होगा, एस जी आर आर कॉलेजेस के नाम भी आपने जरूर सुने होंगे, तो इन्हीं के नाम पर पड़ा हुआ है। परंतु तो बात यहाँ पर आती है कि झंडा मेले की शुरुआत कब हुई है, क्या-क्या मामला रहा, इसका पीछे की कहानी क्या है। दोस्तों ऐसा कहा जाता है कि एक गुरु हुआ करते थे, सिखों के गुरु हुआ करते थे गुरु हरदास। गुरु हरदास के दो पुत्र हुआ करते थे, एक पुत्र का नाम था गुरु राम राय, दूसरे पुत्र का नाम था आपके हरिकृष्ण, गुरु हरकृष्ण कह सकते हैं। गुरु हरकृष्ण सिखों के गुरु बन चुके थे और गुरु राम राय जो है वो औरंगजेब के मित्र संभवतः माने जाते हैं। कहा जाता है कि गुरु राम राय जी ने क्या किया, कुछ ऐसी कंडीशन हुई, परिस्थितियां हुई, गुरु राम राय जी ने औरंगजेब से कहा कि मुझे कहीं पर रहने का स्थान दे दीजिए। दिल्ली गए तो औरंगजेब तो आपको पता है कि मुगल बादशाह हैं, है ना, मुगल बादशाह हैं। तो उन्होंने क्या कहा कि एक मेरे एक मित्र हैं जो कि पहाड़ों में रहते, पहाड़ों के राजा हैं, तो आप लोग क्या चल जाइए, आप पहाड़ों की साइड पे चले जाइए, मैं उनको कह देता हूँ कि आप लोगों को कुछ दान, गांव वगैरह दान कर दें, तो आप वहां पे अपना स्थान ग्रहण कर लीजिएगा। तो इस समय पर गढ़वाल के या फिर परमार वंश के, पंवार वंश के राजा हुआ करते थे फतेहपति शाह। फतेहपति शाह को जब ये खबर पहुंची तो डेफिनेटली उनको औरंगजेब की मित्र थे तो डेफिनेटली उनको इनकी बात मानना जरूरी था। तो औरंगजेब की बात को माना गया। तो कहा जाता है, देखिए इतिहासकार कुछ अलग-अलग बातें करते हैं, ईयर को लेकर, सन को लेकर, समय को लेकर। तो ऐसा बोला जाता है कि गुरु राम राय जी श्रीनगर, यानी कि जो, आ, जो पौड़ी गढ़वाल का जो श्रीनगर है, उत्तराखंड में एक जिला पड़ता है पौड़ी गढ़वाल, पौड़ी गढ़वाल में श्रीनगर क्षेत्र पड़ता है, वहां पर राजधानी हुआ करती थी गढ़वाल वंश के राजा की, यानी कि फतेहपति शाह की। फतेहपति शाह के दरबार में पहुंचे 1675 या फिर 1676, गढ़वाल के एक राइटर हुए हैं, इतिहासकार हुए हैं, जिनका नाम था भक्त दर्शन। भक्त दर्शन ने अपनी किताब में कहा है कि 1699 के दौरान ही Guru Ram Rai Ji कहाँ पर आए हैं, आपके श्रीनगर पहुंचे। चलिए जो भी कुछ बातें रहीं, पर फिलहाल के लिए Guru Ram Rai Ji श्रीनगर पहुंच गए। तो ऐसा कहा जाता है कि गढ़वाल के राजा फतेहपति शाह के द्वारा देहरादून, जो कि उत्तराखंड की राजधानी है, तो देहरादून में क्या दिया गया, तीन गांव दान किए गए। इन तीन गांवों में अगर मैं बात करूं एक एक नाम से, जैसे कि एक गांव हुआ करता था धामावाला, एक गांव हुआ करता था पंडितवाड़ी और तीसरा गांव हुआ करता था राजपुर। राजपुर आपको पता ही है, बहुत फेमस रोड है इधर साइड की, जो कि मसूरी की साइड पर जाती है। वो तीन गांव दान कर दिए गए थे। अब ऐसा बोला जाता है कि जब दान कर दिए तो Guru Ram Rai Ji वहां से आए और देहरादून पहुंच गए। देहरादून में सबसे पहले जब यहाँ पे रुके तो वो स्थान हुआ करता था धामावाला, जो गांव था धामावाला। धामावाला में एक जगह पड़ती है दोस्तों जिसको कहा जाता है खुड़बुड़ा। खुड़बुड़ा गांव हुआ करता, खुड़बुड़ा क्षेत्र हुआ करता था। आज के समय पर उसको खुड़बुड़ा मोहल्ले के नाम से वो फेमस है। काफी जो स्टूडेंट हैं, हमारे विद्यार्थीगण हैं, उन सभी लोगों को पता होगा खुड़बुड़ा मोहल्ला वही है जहां पर आपके गढ़वाल वंश के राजा प्रद्युम्न शाह और गोरखों के बीच में युद्ध हुआ था। खुड़बुड़ा मोहल्ला 1804 का युद्ध आप सभी लोगों को पता ही होगा, राइट। मैं उसी खुड़बुड़ा मोहल्ला की बात कर रहा हूँ। कहा जाता है धामावाला के खुड़बुड़ा क्षेत्र में ही Guru Ram Rai Ji के द्वारा झंडा गाड़ा गया था और यहीं पर ही सबसे पहले उन्होंने गुरुद्वारे का निर्माण किया था। कच्चा गुरुद्वारा बनाया था। आप जो पीछे देख रहे हो तो पक्का गुरुद्वारा है, परंतु उस समय पर उन्होंने गुरुद्वारा जो बनाया था उसी गुरुद्वारे को आज के समय पर झंडा साहिब के नाम से पुकारा जाता है। तो क्वेश्चन पूछा जाए भारतवर्ष में भी, ये बताइएगा कि झंडा साहिब कहाँ पर है, मेला कहाँ पर लगता है, तो आपके देहरादून में, उत्तराखंड की राजधानी देहरादून में आपका लगता है। कब लगता है? तो कुछ लोगों का देखो ऐसा कहना है, Guru Ram Rai Ji के द्वारा 1699 के दौरान जब होली हुआ करती है तो होली के पांचवें दिन, पंचमी कह सकते हैं आप लोग, होली के पांचवें, जैसे कि अब होली आने वाली है तो आपके पास में जब आगे होली आएगी तो होली के पांचवें दिन आपका क्या होगा, भाई झंडा साहिब का मेला लगता है, भाई झंडा मेला लगता है। किसके नाम पर लगता है? Guru Ram Rai Ji के नाम पर लगता है। तो आपको याद कर लीजिएगा जरा, होली के पांचवें दिन आपका ये मेला यहाँ पर लगता है। इसी वजह से दोस्तों ध्यान रखना, इसको झंडा मेले के नाम से पुकारा जाता है, क्योंकि Guru Ram Rai Ji के द्वारा यहाँ पर झंडा गाड़ा गया था। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये जानकारी जो है समझ में आ रही होगी, राइट। तो मैं थोड़ा सा कुछ पिक्चर आप लोगों को दिखा देता हूं एक बारी जरा, तो आप लोग ये देखिएगा, इतनी भयंकर भीड़ यहाँ पर देखिए, किस प्रकार से झंडे का देखो कितना बड़ा झंडा यहाँ पे लगाया गया है। काफी सारे लोगों के द्वारा मन्नतें मांगी जाती हैं Guru Ram Rai Ji, है ना। देखिए कुछ लोगों का ऐसा कहना है दोस्तों कि ये जो झंडा मेले की जो शुरुआत की गई थी वो 1699 में जरूर की गई है, परंतु किसके द्वारा की गई? कहा जाता है कि जब Guru Ram Rai Ji की मृत्यु हो गई थी तो इनकी जो पत्नी हुआ करती थी, जिनका नाम आपका पंकजा कौर, कुछ लोग कपंजा कौर कहते हैं, कपंजा कौर या फिर पंजाब कौर, उनके द्वारा ये स्टार्ट किया गया था। ठीक है, तो इस बात को थोड़ा सा जरूर आप लोग याद रखें। तो आप लोग देखिए कितनी भव्य भीड़ यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है। जगह इतनी ज्यादा है नहीं दोस्तों, यहाँ पर जगह है नहीं, परंतु परंतु क्या है भाई, ये श्रद्धा है, सिंपल सी बात हो गई। तो आप लोग देख सकते हैं किस प्रकार से लोगों के द्वारा भाई हर कोई इस झंडे को छूना चाहता है। तो ये Guru Ram Rai Ji की महिमा है कि भाई इस प्रकार से लोग उनको मानते हैं। तो ये थी कुछ कहानी दोस्तों आपके झंडा साहिब के बारे में। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको आज का जो शॉर्ट वीडियो का जो सेशन है वो आपको पसंद आया होगा। तो चलिए इसको रखता हूं मैं खत्म और मिलते हैं आपको नेक्स्ट सेशन में। Thank you so much आपका मेरे साथ में बने रहने के लिए। मैं आपका उत्तराखंड टीचर दीप, मिलता हूं आप लोगों से नेक्स्ट सेशन में। धन्यवाद, बाय बाय।